हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं चिकन फ्राई। इसे हम दो बार मैरिनेट करेंगे। एक बार हमने 1 किलो चिकन में 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच मिर्च और 1 चम्मच सिरका लगाकर रख दिया था। ये हमारा फर्स्ट मैरिनेशन है। और लेग पीस पर हम ऐसे कट्स लगाकर, ताकि ये जो है अंदर तक जा सके इसका जूस मसालों का, और अंदर तक गल जाए। अब दूसरे मैरिनेशन के लिए हम इसमें 2 बड़े चम्मच में दही लेंगे, 2 छोटे चम्मच मैंने टिक्का मसाला पाउडर लिया है, बाज़ार का ही रेडीमेड है। आधा चम्मच मिर्च अब डाल रहे हैं, आधा चम्मच हम पहले डाल चुके हैं। आधा चम्मच ही इसमें नमक डालेंगे, क्योंकि आधा चम्मच नमक हम फर्स्ट मैरिनेशन में डाल चुके हैं। 1 छोटा चम्मच चाट मसाला पाउडर डाला है हमने, मेरे घर का ही बना हुआ चाट मसाला पाउडर था, मेरे चैनल पे अपलोड है, आप जाकर देख लीजिएगा। इसमें मैंने 1 नींबू का रस डाला है। ये हमारे पास कॉर्नफ्लोर है, 2 बड़े चम्मच हम कॉर्नफ्लोर डालेंगे। 1 चम्मच तेल डालेंगे इसमें, छोटा चम्मच तेल, कोई सा भी तेल डाल लें, रिफाइंड तेल। आधा चम्मच सोया सॉस डाली हमने। ये मेरे पास सफ़ेद मिर्च पाउडर है, 1 छोटा चम्मच मैंने इसमें एक सफ़ेद मिर्च पाउडर डाला है। इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि सारे मसाले चिकन पे लग सकें। आधा चम्मच कॉर्नफ्लोर हमने और डाला है, थोड़ा कम लग रहा था। 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है।
इन सबको मिला देंगे अच्छी तरह से। 2 चुटकी इसमें हमने खाने का रेड फूड कलर डाला है। वैसे तो इसको मैरिनेट करके ओवरनाइट रखें तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन आप उसी टाइम भी बना सकते हो। ओवरनाइट रखने से मज़ा ज़्यादा बढ़ जाता है। एक कढ़ाई में हमने 5 बड़े चम्मच तेल गरम करा, उसमें चिकन के पीसेस डाले। इनको इस टाइम बिल्कुल नहीं हिलाएंगे, वरना ये जो इस पे मसाला लगाया उसको छोड़ देंगे। इनको हम 4 मिनट या 5 मिनट मीडियम हीट पर ऐसे ही पकने देंगे, ताकि थोड़े से स्टिफ हो जाएंगे, मसाला उस पर अच्छे से लग जाएगा तो हम इसको पलटेंगे। जल्दबाजी नहीं करेंगे, एक बाद में 5-6 पीस ही डालेंगे। एक तरफ से सिक जाने के बाद इनको पलट लेंगे, दूसरी तरफ से भी सिकने देंगे। दोनों तरफ से हमें इसे क्रिस्पी ब्राउन करना है, लाइट। ये देखिए कितने अच्छे सिके हैं। इनको मीडियम हीट पर दूसरी तरफ से भी 5-7 मिनट सेकना है। हमारा चिकन फ्राई तैयार हो जाएगा। सब तरफ से सुनहरा हो जाए तब तक हमें इसको फ्राई करना है। इसको आप केचप के साथ, हरी चटनी के साथ, किसी के भी साथ सर्व करें, बहुत मज़े का बनता है। हमारा चिकन फ्राई तैयार।